Hello friend, welcome to my channel. आज विश्वकर्मा पूजा है तो यहाँ मेरे पति घर में जो भी मशीन गाड़ी वगैरह है उसकी पूजा कर रहे हैं। आज के दिन हमारे हिंदू समाज में सभी कोई अपने घरों में इसी तरह से अपने वाहन मशीनों की पूजा करते हैं। और आज विश्वकर्मा के साथ साथ कर्मा पूजा भी है, जो हमारे झारखंड का एक प्रसिद्ध त्यौहार है। इसे आदिवासी समाज के लोग बहुत ही ज़्यादा धूमधाम से मनाते हैं। और आप सभी लोगों को मेरी तरफ से विश्वकर्मा और कर्मा की बहुत बहुत शुभकामनाएं। अभी मैं किचन आ गई हूँ। अभी दोपहर के तीन बज रहे हैं और मैं इस टाइम पे ससुर जी के लिए रात का खाना बनाना बना रही हूँ। उनका नाइट ड्यूटी रहता है तो वो रात का खाना लेकर ही जाते हैं, तो मैं यहाँ पे उनके लिए रोटी सब्जी बना दे रही हूँ। यहाँ पर मैंने उड़द के जो बरी होते हैं उसको मैंने तेल में फ्राई करने के लिए दिया है। ये हम लोग अपने घर में ही बनाए हैं, मेरी सास ने इसको बनाया है, तो उसको मैं अभी फ्राई कर लेती हूँ और फ्राई करके निकाल ले रही हूँ। वैसे तो उड़द की बरी जो होते हैं उसे आलू के साथ मिलाकर बनाने से सब्जी उसका बहुत टेस्टी लगता है, पर यहाँ पर मैं बीन के साथ बना रही हूँ। उनको बरी बहुत पसंद है, वो उनको किसी भी चीज़ के साथ मिलाकर दे दो तो वो बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं। तो यहाँ पे मैंने बीन के साथ मिलाकर बना दे रही हूँ। और उन कभी-कभी तो वो भिंडी की जो सब्ज़ी होती है उसमें भी उड़द की बरी को मिलाने के लिए बोलते हैं। उनको बरी बहुत पसंद है तो इसलिए किसी भी सब्ज़ी में डालो तो वो खा लेते हैं। पर जो भी सब्ज़ी बनाते हैं उसमें मसाला कम ही डालने के लिए बोलते हैं, बस हल्का मसाला डालकर ही सब्ज़ी बनाने के लिए बोलते हैं उनके लिए। और यहाँ पर मैंने टमाटर को काट कर काट कर डाल दिया है और उसके बाद मैं यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक डाल दे रही हूँ और उसके बाद मैं सब्ज़ी को चला ले रही हूँ। इसी तरह से सब्ज़ी को चला के पका लेना है और उसके बाद जब बीन पक जाएगा तो उसमें मसाले डालना है और उसके बाद मैं बरी को भी डाल दे डाल दूँगी। यहाँ पर मैंने आटा गूँथ लिया है और आटे को मैं छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ ले रही हूँ। इस तरह से आटे को तोड़ के रख लेने से रोटी बनाने में बहुत ही ज़्यादा सुविधा होता है। तो मैं जब भी रोटी बनाती हूँ तो पहले आटे को दस पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देती हूँ सेट होने के लिए, और जब सेट हो जाता है तो इस तरह से लोई तोड़ के रख लेती हूँ ताकि रोटी बनाने के टाइम में जल्दी जल्दी रोटी सारी बन जाए। और यहाँ पे मैंने कटोरे में एक चम्मच सब्जी मसाला और आधे चम्मच हल्दी लिया है, उसको मैं पानी में घोल ले रही हूँ और उसके बाद में सब्जी में मैं डाल डाल देती हूँ।
यहाँ पर सब्ज़ी मेरी पक चुकी है। यहाँ पे देख सकते हैं आप बीन का कलर कितना सुंदर आ रहा है, ग्रीन ग्रीन और टमाटर का रेड रेड दिखने में कितना सुंदर लग रहा है। तो यहाँ पे सब्ज़ी मेरी पक गई है। तो इसमें मैं कटोरे में जो घोल के रखी थी मसाला उसको मैं डाल दी हूँ और उसके बाद मैं इस, इसको अच्छे से चला ले रही हूँ और बरी को भी मैंने इसमें मिला लिया है। और इसके बाद इसको मैं थोड़े देर के लिए मसाले में सेट होने के लिए थोड़ा सा पका ले रही हूँ। मैंने सब्जी को दूसरे चूल्हे के तरफ कर दिया है और उसके बाद मैं सब्जी में पानी डाल के उसको अच्छे से ढक दूँगी पकने के लिए। और इधर मैंने दूसरे चूल्हे में तवा चढ़ा दिया है। अब मैं रोटियाँ सेक लूँगी। और मुझे रोटी सब्जी बनाने में ज़्यादा से ज़्यादा आधे घंटे का समय लगता है। पहले मुझे लेट लगता था, जब मैं शादी, मेरी शादी नहीं हुई थी उस टाइम मुझे ये सब काम करने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होती थी, पर अब मुझे तो इस, इन सब कामों की हैबिट हो गई है। मैं बहुत ही जल्दी ये सभी काम को कर लेती हूँ। और फ्रेंड्स, जो भी मेरे नए व्यूअर्स हैं उन लोगों से मैं कहना चाहती हूँ कि अगर मेरे वीडियो आप लोगों को पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर दे और प्लीज़ कमेंट भी किया करें। आप लोगों के कमेंट से मुझे बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। मैं आप लोगों के कमेंट को पढ़ के बहुत ही ज़्यादा खुश होती हूँ। और अगर आप लोगों को मेरी वीडियो में किसी भी तरह से कुछ कमी नज़र आती है तो उसको बोला करिए, ताकि मैं उस कमी को सुधारने की पूरी कोशिश करूँगी। और प्लीज़ सपोर्ट करें मुझे, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर करें। और मेरी सब्ज़ी यहाँ पे बन गई है, बिल्कुल कम मसालेदार वाली सिंपल सी सब्ज़ी। और यहाँ पे मैं टिफ़िन भी भर दे रही हूँ। किचन का काम कंप्लीट हो गया है और मैंने अपने घर को भी झाड़ू लगा लिया है। बस मुझे आँगन की सफाई करनी है, तो मैं यहाँ पे आँगन को झाड़ू लगा ले रही हूँ। यहाँ बस पहले आँगन जितना दूर दिख रहा है उतना दूर तक हम लोगों ने अभी पक्का करवा लिया है। पहले यहाँ पे पक्का नहीं था। जो मेरी वीडियो पहले से देखते आ रहे हैं उन लोगों को पता होगा कि यहाँ पे पहले पक्का नहीं था। अभी हम लोग थोड़ा दूर के लिए बस थोड़ा सा पक्का करा दिए हैं। तो यहाँ पे बरसात के टाइम पे अच्छा सूखा सूखा सा रहता है, नहीं तो पहले यहाँ पे पानी का छींटे लगने से पूरा गीला गीला सा रहता था। मैं तो यहाँ पर थी भी नहीं, उसी टाइम मेरे हस्बैंड ने यहाँ पे पक्का करवा दिया है। और आप देख सकते हैं कि मेरा घर नीचा हो गया है और आँगन ऊँचा हो गया है। जब मैं यहाँ पे थी नहीं उसी टाइम मेरे हस्बैंड ने यहाँ पे आँगन में पूरा मिट्टी भरवा दिया और उसके बाद में पूरा आधा दूर तक बस थोड़ा ही सा पक्का करवाया है, पूरा आंगन अभी पक्का नहीं हुआ है। और जब भी ज़्यादा बारिश होती है तो हमारे आंगन पूरा पानी भर जाता है और निकलने का पानी जो है उसको निकलने का अच्छा जगह नहीं मिलता है, इस जिसके कारण पानी जो है पूरा आंगन में भर जाता है। और पिछले एक सप्ताह तक तो लगातार हमारे यहाँ खूब ज़्यादा बारिश हुई थी, जिसके कारण कपड़े भी नहीं सूख रहे थे, बहुत ही कम कपड़े धुल रहे थे। बस बच्चे के कपड़े को मैं धुल रही थी और बाकी बात कपड़ों को मैं ज़्यादा नहीं धो रही थी। जो ज़्यादा यूजफुल कपड़े थे उसी को मैं बस धो रही थी। और अभी दो दिन से बारिश नहीं किया है, मौसम थोड़ा ठीक है। तो यहाँ पे जो भी कपड़े मैंने दिया था सूखने के लिए वो कुछ सूखे हैं, कुछ नहीं सूखे हैं। तो मैं वो सभी कपड़ों को जो सूखे हैं उसको अलग कर लूँगी और जो नहीं सूखे हैं उसको मैं अंदर वाले रूम में दे देती हूँ सूखने के लिए। यहाँ पर मैं जितने भी सूखे हुए कपड़े हैं उन सभी कपड़े को छांट ले रही हूँ और उसको फोल्ड करके रख ले रही हूँ। और उसके बाद में जो सूखे हुए कपड़े नहीं हैं उन सभी कपड़ों को मैं अंदर वाले रूम में दे देती हूँ तार में सूखने के लिए, और वो पंखा की हवा में रात भर में अच्छे से सूख जाते हैं। और अगर इस तरह से ना करो तो वो कपड़े जो नहीं सूखे हुए रहते उसमें अजीब सी स्मेल आने लगती है। तो इसलिए मैं सभी कपड़ों को दे देती हूँ रात में ही सूखने के लिए, तो वो अच्छे से अच्छे से सूख जाते हैं। और मैंने अंदर वाले रूम में जो भी कपड़े नहीं सूखे थे उसको मैंने दे दिया है। और यहाँ पे बाबू उठ गया था तो मैंने उसको गोदी में ले लिया है। और अचानक से मौसम ख़राब हो गया, मैंने कपड़ों को घुसाया ही था और उसको फोल्ड करके रखा ही था कि बारिश होने लगा। यहाँ पर देख सकते हैं आप कि धूप भी है और बारिश भी हो रही है। सूर्य देव डूबने ही वाले थे और उस टाइम अचानक से बारिश स्टार्ट हो गया था। और यहाँ पे इवनिंग के टाइम हम लोगों का नाश्ता समोसा और धुसका था। ये हम मेरे हस्बैंड बाहर से लेके आए थे तो हम लोग कर ले रहे हैं नाश्ता। और आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।